दोस्तों बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 8 Gen 4 का आप लोग इंतजार करोगे, लेकिन हो सकता है Qualcomm 8 Gen 4 शायद नहीं आए और क्वालकॉम अपना एक नया प्रोसेसर निकाल दे snapdragon 8 elite. अब 8 Elite के बारे में बोला गया कि ये वो प्रोसेसर होगा जो यहाँ पे आपको अपकमिंग जो फ्लैगशिप फोन्स आएंगे उनमें देखने को मिलेगा। और ये प्रोसेसर की खास बात है कि 8 Gen 4 है, लेकिन शायद उसका नाम बदल दिया गया है। और यहाँ पे पता चलता है कि ओरायन कोर का जो आर्किटेक्चर होता है वो देखने को मिलेगा। इवन AnTuTu स्कोर के बारे में बात की जा रही है जो 3 मिलियन प्लस होगा। इसके साथ ही इस प्रोसेसर की जो परफॉर्मेंस होगी वो एप्पल के A18 Pro से भी ज्यादा पावरफुल होगा। और ऐसे नहीं कि एप्पल के A18 Pro से सिर्फ स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर पावरफुल होगा, MediaTek Dimensity 9400 Snapdragon 8 Elite से भी पहले लॉन्च होने वाला है और वो भी यहाँ पे एप्पल के A18 Pro से यहाँ पे फास्ट होगा। देखो बेसिक चीज ये कि जो snapdragon 8 Elite और Dimensity 9400 है ना, ये 3 nm की जो TSMC की प्रोसेसर उस पर बनेंगे। लास्ट ईयर तक TSMC की 3 nm processor का जो एक्सेस था ना वो यहाँ पे सिर्फ था एप्पल के पास। अब मीडियाटेक और स्नैपड्रैगन दोनों को मिल चुका है। तो इसके साथ ही स्नैपड्रैगन का फायदा यहाँ पर यह कि ये लोग काफी हाई एंड चिप्स बनाते हैं और इस बार जो क्वालकॉम है वो ओरायन खुद का बनाया हुआ एक आर्किटेक्चर यहाँ पे यूज करने वाली है जो आपको बेटर परफॉर्मेंस देगा। और इसी मामले में snapdragon 8 Elite एक बहुत ही इंप्रूव्ड और एक फ्लैगशिप और एक प्रीमियम चिप होता है। इवन इतनी प्रीमियम चिप है कि इसकी जो कीमत है वो ऑलमोस्ट 20% ज्यादा होने वाली है स्नैपड्रैगन 8 Gen 3 के कंपैरिजन में। तो आप समझ सकते हैं कहीं ना कहीं जो मोबाइल फोन जो snapdragon 8 Elite के साथ आएंगे उसकी कीमत हल्की सी थोड़ी सी और राइज कर सकती है, क्योंकि हर साल क्वालकॉम का ये सिलसिला चल रहा है कि मोबाइल फोन के अंदर जो प्रोसेसर डाल रहे हैं उसकी कीमत यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं। देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है। लेकिन हाँ, Snapdragon 8 Elite naming scheme के अंदर कुछ चेंजेस हो रहे हैं। अब देखा जाए तो इंटेल ने भी अपनी कोर आई फाइव वाली ब्रांडिंग को छोड़ के अल्ट्रा कोर निकाल दिया, snapdragon 8 Elite पे जा रहा है। तो यार काफी इंटरेस्टिंग चीजें चल रही है, देखते क्या रहता है। इसके साथ ही अगली इंपॉर्टेंट न्यूज है वो है iphone से रिलेटेड, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि इंडिया में टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स है जिसकी फैक्ट्री में iphone के कंपोनेंट्स बनते हैं जैसे कि बैक पैनल वगैरह। हाल ही में उस फैक्ट्री में आग लग गई थी जिस कारण से इसका प्रोडक्शन यहाँ पर रोकना पड़ा था, जिसका कहीं ना कहीं इंपैक्ट जो iphone जो प्रोड्यूस होते हैं उसके ऊपर पड़ेगा। अब बात ऐसी चल रही थी कि एप्पल ये सोच रही कि इंडिया से हम लोग iphone की मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे वापस चाइना वगैरह ले जाए, लेकिन ऐसा करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। बेसिकली बात है कि एप्पल ये चाहती थी कि चाइना के बाहर उसकी प्रेजेंस हो, इंडिया बहुत अच्छा मार्केट था इसलिए यहाँ पर गए थे। और अभी के समय में एप्पल की इस तरफ से कोई भी ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं आई जहां पर वो ये क्लेम कर दे कि इंडिया के बाहर से एप्पल का iphone का मैन्युफैक्चरिंग ये लोग शिफ्ट कर रहे हैं। इसके साथ अगली एक अच्छी न्यूज है कि अब से एप्पल के iPhone 16 Pro, Pro Max ने इंडिया में ऑफिशियली मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दिया। यानी कि अभी तक क्या हो रहा था, iPhone 16, 16 प्लस को तो डे वन पे एप्पल इंडिया में बना रही थी, लेकिन प्रो, प्रो मैक्स ऐसे मॉडल्स थे जो अभी तक इंडिया में नहीं बन रहे थे। लेकिन 16 प्रो, 16 प्रो मैक्स इनकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया के अंदर एप्पल ने यहाँ पे शुरू कर दी, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और डेफिनेटली फर्स्ट टाइम एप्पल अपने प्रो मॉडल्स को इंडिया में बना रही है। और देख के ऐसा लग रहा है कि चाइना के लिए थोड़ा सा खतरे वाली बात है, क्योंकि चाइना के ऊपर टोटल डिपेंडेंसी थी आज से 4 साल पहले तक, लेकिन अब चाइना के ऊपर से डिपेंडेंसी खत्म करते करते इंडिया के ऊपर मैन्युफैक्चरिंग धीरे धीरे शिफ्ट हो रही है, जो बहुत अच्छी चीज़ है। देखते हैं आने वाले टाइम में और एप्पल के कौन कौन से प्रोडक्ट्स इंडिया के अंदर बनते हैं, जो कि यहाँ पे काफी अच्छा है। बस यार एप्पल के साथ एक छोटी सी दिक्कत है कि यार एप्पल अपना iphone को इंडिया में बनाती है लेकिन उसकी कीमत थोड़ी कम नहीं करती। खैर वो भी चीजें यहाँ पे चलती है। इसके साथ अगली इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात कर सकता हूँ, वो होगा Mark Zuckerberg का एक स्टेटमेंट। हाल ही में Mark Zuckerberg ने काफी इंटरेस्टिंग चीज बोली। वो बोली कि स्मार्टफोन जो है वो आज के समय में काफी पुरानी चीज हो गई और आने वाला जो फ्यूचर होगा वो स्मार्ट ग्लासेस का होगा और फ्यूचर में जो स्मार्ट ग्लासेस होंगे वो आपके मोबाइल फोन को रिप्लेस कर देंगे। हालांकि काफी बड़ा स्टेटमेंट है क्योंकि स्मार्ट ग्लासेस इवन खुद एप्पल का विजन प्रो भी इतना बड़ा सक्सेस नहीं हो पाया था जितने ऑलरेडी आपके स्मार्टफोन्स पॉपुलर है, क्योंकि एक स्मार्टफोन में आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो। बेसिकली ओरायन नाम का एक नया स्मार्ट ग्लास उन्होंने डेवलप किया है जिसके अंदर माइक्रो ओलेड डिस्प्ले है, टोटली एआर के ऊपर फोकस्ड है वो और काफी एडवांस चीजों से बना है। बेसिकली यहाँ पर मेटा के साथ एक छोटी सी दिक्कत ये थी कि मेटा जो थी हमेशा से एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म था जैसे फेसबुक, Instagram, व्हाट्सएप, और ये एक ऐप बेस्ड कंपनी थी, इनका कोई प्रोडक्ट या हार्डवेयर नहीं था, जिस कारण से इन्हें दूसरे के प्लेटफॉर्म के ऊपर रिलाई करना पड़ता था। जैसे गूगल में प्ले स्टोर होता है वहां और एप्पल में ऐप स्टोर होता है वहां। और जब इनके प्लेटफॉर्म में कोई चेंजेस आते, क्योंकि गूगल अपने प्लेटफॉर्म को ओन करता है, एप्पल अपने ऐप स्टोर को ओन करता है, वो रातों रात अपने पॉलिसीज, अपने चेंजेस कुछ भी कर सकते हैं। एक प्राइवेट कंपनी है। इस वजह से यहाँ पे कई बार दिक्कतों का सामना करना पड़ा है मेटा को, जिसका मतलब ये था कि एक बार iphone के अंदर जो ऐप ट्रैकिंग होती कि इंडिविजुअल ऐप आपको ट्रैक करेगी नहीं करेगी, जब ये फीचर लेकर आई थी iphone के अंदर कि आप इसे डिसेबल कर सकते हो, तो कई लोगों ने Instagram और फेसबुक की जो ट्रैकिंग होती है डिसेबल करी। इससे कई सारे मिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो नुकसान हुआ था वो मेटा को हुआ था। और उसके बाद ये जो फेसबुक, Instagram और जो मेटा है ना, Mark Zuckerberg को ये बात समझ में आ गई कि यार अपना खुद का प्रोडक्ट जब तक मार्केट में नहीं लाएंगे ना तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि आपका जो प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर वो चीज चल रही है। लेकिन अगर हम अपना खुद का हार्डवेयर बनाए, खुद का प्लेटफॉर्म बनाए, सारी चीजें खुद करें, तो हमें सामने वाले की जरूरत नहीं पड़ेगी और घुमा फिरा के सारा पैसा हम अपने पास भी रख सकते हैं। ये सोचा Mark Zuckerberg ने। और Mark Zuckerberg के दिमाग में ये बात भी आ गई कि अब उन्हें नेक्स्ट बिग थिंग के ऊपर काम करना पड़ेगा, क्योंकि स्मार्टफोन वाली रेस Mark Zuckerberg पहले ही हार चुके थे। इस वजह से Mark Zuckerberg ने डिसाइड किया कि आने वाले फ्यूचर में जो टेक्नोलॉजीज आएंगी उसके ऊपर बैठ करें। इसीलिए आप लोग को याद है मेटावर्स के ऊपर खूब सारी बातें करी थी, यहां तक कि ऑकुलस जैसी कंपनी को अपने अंदर लेकर आए थे, अपने वीआर हेडसेट बनाए थे, काफी सारी चीजें Mark Zuckerberg, मेटा इन लोगों ने करी थी। हालांकि मेटावर्स जैसी चीज के बारे में बात नहीं होती, लेकिन जब से एप्पल का विजन प्रो आया था तब से देख के लग रहा था जो फ्यूचरिस्टिक चीजें होंगी, जो फ्यूचर होगा वो होगा एक ऐसे ग्लास का जो हम पहन के घूमे, अपनी एआर बेस्ड कंप्यूटिंग होती है उसका यूज करें। अब देखा तो Apple vision pro last year आया था, लेकिन इस साल एक डेडिकेटेड डेमो दे दिया उन्होंने कि यहाँ पर आप एआर ग्लास वगैरह पहन के, जो काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट लगता है। लेकिन मैं अभी भी बोलना चाहूंगा कि मेटा वाले पूरी कोशिश कर रहे हैं फ्यूचर में टेक्नोलॉजी कहाँ जा सकती है, गैजेट्स कहाँ जा सकते हैं, कंज्यूमर टेक में क्या चेंजेस आ सकते हैं, और उन चीजों के ऊपर वो बेट कर रहे हैं। तो फ्यूचर में जब भी आप बेट करते हो तो बात ये रहती है कि आप फेल भी हो सकते हो, सक्सेसफुल भी हो सकते हो, क्योंकि फ्यूचर वाली टेक्नोलॉजी कुछ अनसर्टेन है। लोगों ने इस टाइप की चीज अगर एक्सेप्ट नहीं करी तो एक डिजास्टर भी साबित हो सकता है। और स्मार्टफोन्स के बारे में मैं ऑलरेडी बोल चुका हूं, आने वाले दस साल तक स्मार्टफोन्स का कोई भी रिप्लेसमेंट यहाँ पे मेरे को दिख नहीं रहा है दूर दूर तक।
और आने वाले 10 साल तक स्मार्टफोन्स एग्जिस्ट करेंगे और पहले से ज़्यादा यहाँ पे बेटर होते चले जाएंगे। और अगर स्मार्टफोन्स के बारे में बात करें तो आईफोन्स के रिलेटेड एक बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ है कि इंडिया के अंदर आईफोन्स की जो सेल्स हो रही है वो आज से तकरीबन पांच साल पहले होती थी टीयर वन सिटीज में, दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई, यहाँ पे आईफोन्स बहुत बिकते थे। लेकिन आज के समय पता है iphone की सेल्स कहाँ पे ज्यादा हो रही है? टीयर टू सिटीज में iphone की पेनिट्रेशन बहुत तेजी से जा रहा है। सबसे पहले इंदौर, भोपाल, लखनऊ जैसी जगहों पे आईफोन्स की सेल्स जबरदस्त हो रही है और इसीलिए अब एप्पल ये सोच रही कि इंडिया में चार और एप्पल स्टोर्स को ओपन किया जाएगा और इंडिया में अपनी रिटेल प्रेजेंस को और स्ट्रॉन्ग किया जाए, क्योंकि आज के समय में चीज है कि एप्पल को इंडिया के अंदर और ज्यादा डीप घुसना है, उसे अंदर ज्यादा जाना है, जिस कारण से जो एप्पल है वो यहाँ पे और ज्यादा आईफोन्स को बेच पाए और इंडिया में बहुत बड़ा मार्केट शेयर ले पाए। देखो मैं एक बात पहले भी बता चुका हूं कि एप्पल का जो गेम होता है वो पेशेंस का गेम होता है। एप्पल कोई भी चीज लाती है वो बहुत सोच समझ के लाती है, उसे पता अगर कोई चीज अभी नहीं चलेगी तो वो सोचेगी पांच साल, दस साल, पंद्रह साल का। वो ये नहीं सोचती एप्पल की अभी यहाँ पे मेरी सेल्स कैसी हो रही है। और जब लंबा विजन आप रख के सोचते हो ना तो आपको लॉन्ग टर्म में सक्सेस मिलती है और यही एप्पल के साथ हुआ। एप्पल चाहती तो आज से दस साल पहले जब सस्ते एंड्रॉइड फोन आ रहे तो सस्ता iphone लाके मार्केट को पूरा खराब कर सकती थी, लेकिन एप्पल ने ये चीज नहीं करी। धीरे धीरे स्लोली स्लोली एक एक मूव किया, धीरे धीरे मैन्युफैक्चरिंग लाए, पहले एप्पल डॉट कॉम के थ्रू फोन्स को बेचना शुरू किया, फिर खुद के एप्पल स्टोर लाए, फिर धीरे धीरे वहां पॉपुलराइज किया और एक एक साल के गैप में अगर आप देखेंगे तो कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट उन्होंने किया। और जब पिछले दस पंद्रह साल का अगर इंप्रूवमेंट देखेंगे और उन सबको एड अप करेंगे तो जो कंपाउंडिंग इफेक्ट लगाना एप्पल का वो बहुत जबरदस्त है, जिसका रिजल्ट आज उन्हें मिल रहा है। यही रीजन है कि आज के समय वो सिक्स पोजीशन होल्ड करते हैं इंडिया के स्मार्टफोन मार्केट में। इवन अगर ऐसे ही चलता रहा तो आने वाले समय में टॉप फाइव के अंदर भी अपनी एंट्री कर सकते हैं और किसी एक बड़ी कंपनी को भी पीछे छोड़ सकते हैं। वेल, एप्पल जैसी कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग काम कर रही है, देखते कब तक यहाँ पे एप्पल यहाँ पे इंडिया में ग्रो करती है और कब तक एप्पल का जो iphone होता है लोग यहाँ पे उसे परचेज करते हैं। इसके साथ ही एप्पल के सबसे बड़े कंपेटिटर सैमसंग से रिलेटेड एक न्यूज है कि सैमसंग के फोन्स के अंदर गैलेक्सी एआई आया था, जो इस साल एस ट्वेंटी फोर में आया, एस ट्वेंटी फाइव सीरीज में इसको और बेटर किया जाएगा। और सैमसंग ने क्या किया कि पुराने एस ट्वेंटी थ्री लाइनअप के अंदर भी ये लोग अपनी गैलेक्सी एआई को इंट्रोड्यूस किया। लेकिन एक बात मैंने देखी, जो गैलेक्सी एआई यहाँ पर लेकर आया ना, उसको यहाँ पे हो सकता है आने वाले समय में पेड कर दे, क्योंकि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सर्विसेज जो अभी रन हो रही है, चाहे मैं एप्पल की बात करूं चाहे सैमसंग की बात करूं, मोस्ट ऑफ थिंग्स जो है वो आपके सर्वर पर रन होती है। हालांकि ऑन डिवाइस पे आप चीजें कर सकते हो, लेकिन सारी चीजें ऑन डिवाइस नहीं की जा सकती, जिस कारण से सर्वर कॉस्ट निकालनी है काफी सारी चीजें, और इसीलिए सब्सक्रिप्शन मॉडल होगा एक ऐसी चीज का कि आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मोबाइल फोन में यूज करनी है तो आप सब्सक्रिप्शन लो। आने वाले समय में एप्पल भी अपना सब्सक्रिप्शन निकाल सकता है, इवन रिपोर्ट्स आ रही शायद अगले साल सैमसंग भी निकाल सकता है। और मान के रखिए अगर एप्पल सैमसंग ने अपना सब्सक्रिप्शन यहाँ पे निकाल दिया और लोग उसे लेने लगे ना, बाकी कंपनीज भी निकालेगी। मतलब जितनी भी कंपनीज आज एआई की बात कर रही है ना, सब आगे चल के सब्सक्रिप्शन मॉडल पे जाएंगी। जबकि रियलिटी की बात है कि आज के समय में ज़्यादातर फोन्स में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक गिमिक के रूप में है, रियल वर्ल्ड जो एआई इंप्लीमेंटेशन होता है वो तो अभी हमने ढंग से देखा भी नहीं है। देखते आने वाले टाइम में क्या रहता है, एआई के लिए आपको पैसा देना पड़ता है कि नहीं देना पड़ता, तो वो एक चीज़ रहेगी यहाँ पे। तो दोस्तों यार आज के इस पॉडकास्ट में बस इतना ही। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगले पॉडकास्ट के अंदर। Good bye.